आप देख रहे हैं देशन लाइफ हर पल आपके साथ लोक्स बचुनाव से पहले मोधी का नया दाव दिल्ली की अनुथ्राइस्ट कॉलोनी को अथ्राइस्ट करने के निकालेंगे उपाए राहूल ने राफेल के गायब हुए दस्थावेज का उठाया मुद्दा कहा मोधी सरकार में रोजगार किसान और राफेल की फाइले समेच सब गायब अब आरजडी नेता तेजस्वी और तेजप्रताव ने भी केंद्र को गेरा कहा सुरक्षा की अंतिम गारेंटी चौकिदार की नहीं थानेदार की जनता है थानेदार देगी सजा संत कभी नगर में बीज़ेपी के सांसोद और विदायक के बीच जूतम पैजार की वीडियो हुई वाइरल लखनव हुए तलब और जम्मू के में बस स्टेंड पर आतंकियों के हद गोले फेकने से 28 लोग गायल एक की मौत कई गंभीर 28 संदिग्द पुलिस की हिलासत में नमश्कार नेशन लाइब में आपका स्वागत है मैं हूँ अन्शुल कौशिक परधान मंतरी ने ने बार 20 रुपे का सिक्का जारी किया है परधान मंतरी मोधी ने गुर्वार को 20 रुपे के नए सिक्के के अलावा एक रुपे दो रुपे पांच रुपे और दस रुपे के नए सिक्के भी जारी किये यह सिक्का दिव्यांगों के लिए खास है इन सिक्कों को वे आसानी से पहचान सकते हैं यह सिक्के 27 mm अकार के होंगे हलाकि 20 रुपे के सिक्के के किनारे कोई निशान नहीं होगा सिक्के की आउटर रिंग 65 फीसदी कॉपर 15 फीसदी जिंक और 20 फीसदी निकल होगा जबकि अंदर की डिस्क में 75 फीसदी कॉपर 20 फीसदी जिंक और 5 फीसदी निकल होगा लोकस्वा चुनाव हो या विधान सबर चुनाव दिल्ली की एनॉथरैज्ड कालोनियो का मुद्दा राजनेतिक दलों के लिए हमेशा ही एहम रहा है अब चुनाव में महज़ कुछ ही दिन बचे हैं तो ऐसे में केंद्री की मुधी सरकार एक बार फिर से दिल्ली की जनता को लुभाने का एक नया तरीका निकाल लाई है जी हाँ अब मुधी सरकार ने दिल्ली के अनाथराइज कालोनियो को लेकर बड़ा दाउ खेल दिया है जिससे लेकर केंद्रीय कैबिनेट की बैठक की गई और उसमें कैसे अनाथराइज कालोनियो का अथराइज कालोनियो में बदला जा सकता है इसके उपाय तलाशने की बात आए जा सकता है गौरतलब है कि कलोनियों को नियमित करने के लिए कई बार फैसले लिए गए लेकिन कानूनन और नियमों के चलते एक भी कलोनी अभी तक नियमित नहीं हो पाई है केंद सरकार इन कलोनियों को नियमित करने के लिए प्रोविजनस सर्टिफिकेट तक दे चुक अब इस बार राहुल गांजी ने प्रेस कॉन्फरेंस करके आरोप लगाए कि राफेल के गायब हुए दस्तावेज में साफ लिखा है कि नरेंदर मोधी इस रक्षा सौधे में समानता सौधे बाजी कर रहा है थे अब ये बात हर कोई कह रहा है उन्होंने कहा कि राफेल डील में रोजगार और किसानों के मुद्दे के साथ राफेल की फाइले भी गायब हो गई हैं मोदी सरकार का काम सब कुछ गायब करना है उन्होंने कहा कि जिनका नाम कागजों में है उन पर कारवाई होनी चाहिए तो एक निया एक नहीं लाइन निकली है गायब हो गया दो करोड युगाओं का रोजगार गायब हो गया किसानों को सही दाम गायब हो गया पंद्रा लाक रुपै का जो वाइदा था पैसा जो बैंक अकाउंट में आना था वो गायब हो गया किसानों के बीमगब पैसा गायब हो गया नोटबंदी और GST में करूबार गायब हो गया धोक्लाम गायब हो गया और राफाइल की जो फाइले है राफेल पर जहां मोधी सरकार कॉंग्रेस के निसाने पर है वहीं अब दूसरे दल भी केंद्र पर निशाना साधिते नजर आ रहे हैं के बाद अब बिहार के पूर्व उपमुख्य मंत्रियों और आर्जेडी सुप्रीमों लालू परशाद यादव के बेटे तेजस्वी यादव ने ट्वीट के जरीये मोधी सरकार को गहरा है तेजस्वी ने कहा कि सुरक्षा की अंटिम गारंटी चौकिदार की नहीं थानेद अब चोरी पकड़े जाने का डर लग रहा है तो पूरे दस्तावेज ही चोरी करवा दिये पहले राफेल में चोरी अब दस्तावेज ही चोरी अब तो पूरा देश में शोर है चौकिदार ही चोर है आपको पता दे कि सरकार ने सुप्रीम कोट से कहा था कि राफेल से नरोदा पार्टिया मामले में दोची ठहराए गया था बजरंगी को स्वास्ते कारणों से जमानत मिली है आपको बता दे कि साल 2007 में एक स्टिंग ऑपरेशन सामने आया था जिसमें उन्होंने नरोदा पार्टिया नरसंगार में अपने भूमिगा की बात कही थी बाबू बज पूली थी इतना ही नहीं इस्टिंग ऑपरेशन में बजरंगी ने नरसंगार का कारण भी बताया था उन्होंने 27 फरवरी 2002 को गोधरा स्टूशन पर साबरमत्य अक्सप्रेस में 69 कार सेवों के जलाने से हुई मौत को दंगो का कारण बताया था उन्होंने कहा जो भी कुछ कारिकर्म आयजित किया गया जिसका स्पी सैलेश कुमार पांडे ने उद्गाटर कि आपको बता दें कि बिनौली थाने के बाद दोगट थाने का सौंदर्य करन किया गया है वहीं जिले के एस पी ने कहा कि जिले को साफ सुत्रा रखना हम सब का दायत्तु है वहीं उन्हों ने जनता से लोकस्वा चुनाव और होली के तुहारों पर शांती बनाए रखने के लिए पुलिस प्रशासन का सहीयोग करने के अपील कि इस मौके पर बड़ात के सीयो रामनंद कुश्वहावी मौशूद रहे है अंदरी करन गारिकरम था उसी के उपलक्ष में एक सभा भी रखी गए थी जहां शेत्र के सभी गंदमाने में प्रकी गए उपस्तित हुए इनसे पारतालाब की रहा यूपी के मौराजबाद में होली को देखते हुए खादे विभाग ने मिलावट खोरो पर लगाम लगाने के लिए अपनी तयारी अभी से शुरू कर दी है दरसल खाद विभाग की टीम ने मजोला थाना शेतर के एक फैक्टरी पर चापा मारा है खादे सुरक्षा अधिकारी ने बताया कि उन्हें सूचना मिल रही थी कि इस इलाके में नकली बेसन बनाने की फैक्टरी चल रही है फिलार टीम ने पदार्तों के सेंपल जाच के लिए भीज़ दिये हैं और आगे कारवाई में चुट गई है अधिकारी बतावाई में चुट गई है यहां सप्लाई करते हैं तो जनरली जो लट्टू बनते हैं वो प्रायर वेशन के भी बनते हैं ने कि यहां इनके आई यहां विता मिलें कि वो बूटी जो है लट्टू लट्टू के लिए जो बूटी होती है वो बेसन गैदा और सुटी यूपी के मुरादबाद से एक मामला सामने आ है जहां वेपारियों ने रास्ता बंद होने से नराज होकर ट्रैफिक पुलिस समेत स्पी ट्रैफिक का घिराव किया साथी वेपारियों ने जम कर हम मंगामा काटा और नारेबाजी भी के दरसल मुरादबाद विजन ओर रोड पर ट्रैफिक एसपी राउंड पर निकले इसी दोरान साही मंदिर के पास रास्ता बंद करा दिया जिससे इस्थानिय वेपारियों को काफी परिशानियों का सामना करना पड़ा जिससे नराज वेपारियों ने हंगामा करना शुरू कर दिया जिसके चलते कई घंटों तक या तयात ठप रहा है जिससे नराज करने जाज वेपारियों नियुक्त है एंक बचिरभकाएजा एंची, नुझा और भा राग ए음, को पमार किया नुझाएमा. कि एिसरो आपमारेग्ञ से उल्ट तुझार पक्ड़न में लियाना, एक राथ जायर में राग बदक्पाएञा, और र्रічिते साना, 36 गड़ के बिलासपुर में बदमाशों का कहर थमने का नाम नहीं ले रहा है ताज़ा मामला सक्री थाना शोयतर के सामने आया है जहां बेखाफ दो अग्याद बदमाश स्कूल के चप्रासी की स्कूटी लेकर फरार हो बता जा रहा है कि पीड़त सक्रा गाउं के हायर सेकंड स्कूल में चप्रासी की नौगरी करता है और दसवी की बोर्ड की परिक्षा खत्म होने के बाद वापस घर जा रहा था उसी दौरान दो अग्याद बदमाशों ने उसकी आखों में मिर्ची डाल कर स्कूटी लेकर फर कोशामभी के मंजनपूर थाना इलाके में प्रेमी के साथ लापता हुई किशोरी के पिता की रहस्ते में मौत का अजीब और गरी मामला सामने आया है किशोरी के परिवार वालों का आरोप है कि पिता मौत बीटी के भाग जाने के बाद लगे सदमे और पुलिस की सुस्ती कारवाई के चलते पिता की मौत हो गई पुलिस से इंसाफ पाने के लिए वै लाश लेकर स्पी दफतर पहुँचे हैं इस पूरे मामले पर स्पी प्रदीप ने परिजनों से तहरीर लेकर आरोपित लड़के पक्ष पर प्रतारित करने और आत्मत्या के लिए उक्साने का मुकदमा दर्ज करा कर कारवाई की बात पूरे मामले की बात की जाए तो मंजनपुर थाना इलाके के रहने वाली किशोरी कोकराज थाना इलाके के युवक के साथ 16 फरवरी के साथ चली गई थी किशोरी के फरार होने के बाद से किशोरी का परिवार कोकराज और मंजनपुर थाने के चक्कर लगाता रहा लेकिन पुलिस ने कोई ठोस कारवाई नहीं की इस सद्वे से किशोरी के पिता ने घर से ही खाना पीना छोड़ दिया था पुलिस अधिकारियों से शिकायत के बाद कोकराज पुलिस ने चार मार्च को आई-पी-सी की धारा 363-366 के तहत मुकद्वा दर्च किया इसका मुकद्मा थाना कुप आप पहंती करता है आज जो रड़की के परिजन है उन्हें आरोप गजाया कि उनके रड़की के पिता को कुछ रड़के वालों ने अब शब्द कहे उलाना गिया जिससे पितारित होके उसने सुसाइड कर लिया है एक तहली है उस तहली पर मुक दरश ग्राम बनाने का वादा किया था लेकिन ये सपना ग्रामिनों के लिए सिर्फ और सिर्फ सपना बन करी रह गया दरसल बालिटारा मंगल दोई लोक्षवा के अंतरगत आता है इसके सांसद्रमंडे का है आपको बता दे कि गाउं में पानी की समस्या इसकदर है कि गाउं में ना तो अभी तक पानी की समस्या दूर हो पाई है और ना ही गाउं में स्वच्चता के लिए कोई काम हुआ है खबर यूपी के गौंडा से है जहां CBSC Board दसवी में पढ़ने वाले 13 चातर मैत की परिक्षा देने से वनचित रह गए बच्चों और उनके परिक्षा कक्ष में घुषने की परिमिशन भी उनको नहीं मिल पाई और सभी 13 चातर परिक्षा देने से वनचित रह गए जिसकी शिकायत बच्चों और उनके परिजनों ने जिला धिकारी से की है 13 बच्चों के भविश्य के साथ हुए खिलवाड का ये पूरा मामला शहर सिविल लाइन इलाके के संचालित रगुकुल विद्यापीट का है मेरा बच्चा रगुकुल विद्यापीट में पढ़ता है और उसका आज त्यंत का इक्जाम ता सिद्यसी बोर्ड का जिसका बिना किसी वज़े से इसका एड्मिट कार्ट लोग दिया गया है कल रात तक की प्रिंसिपल ने अपने ओफिस में बठा के रखा सारे स्टुडेंट को 13 स्टुडेंट से जिनका एड्मिट कार्ट बिना किसी के वारें तोग दिया है कोशामबी के मजलपूर कस्पे में किराए पर रह रहे स्टुडेंट के अर्दली के बंद मकान को चोरो ने अपना निशाना बनाया है आरोप है कि अग्याद चोरो ने मंगलवार की रात घर में घुसकर कीमती जेवरात और नगदी लेकर फरार हो गए निसार एहमद कोशामबी के स्ट्रीम के अर्दली हैं पिछले कई दिनों से बिमार होने के कारण वे प्रियाग राज के नीजी अस्पताल में अपना इलाज करा रहे थे देर रात चोरो ने इस घटना को अंजाम दिया जिसकी शिकायत और सेजी टीवी फुटेज डेने के बाद मंजनपुर पुलिस ने कारवाई शुरू कर दी है कि यह घर तो हमारा है लेकिस मेरे एटियम के चप्रासीं सारहमन इंका नाम है वह रहते हैं कि छोटे-छोटे बच्चे तीन हैं वहारे से में सो रहे थे और उनकी तब्य थ्राब होने जिलाबाद में भती हैं दवा चल रही है उनके राब में अचानक ताला तोड़किन उ देखा गया है पूलिस अपकर पुलिस भी आई चानबीन किया है अभी कोई करबतार ने कर सकी ना समान मुराबात हो चुक्ता है समान हमारा दे जाने अच्छा है कितना करीब समान गया है समान करीब 40,000 समान गया जेवराज जो थे तक रंग्ती करीक दस जार रुपए थे पितल नगली के नाम से मशहूर मुराजबाद जुले में पितल फैक्ट्रियों में काम करने वाले कारीगरों के लिए जागरुकता भीहान चुलाई गया जिसके जरिये कारीगरों को वीवी पैट मशीन की जानकारी दी गई आपको बता देगी परशासन की तरफ से एवीय मशीन को लेकर पितल फैक्ट्रियों में काम करने वाले कार ग्रो और मजदूरों को मतदान के लिए जाग रूप किया है 2019 के चुनाव जैसे नजदिकार रहे हैं वैसे वैसे चुनाव आयोग ने जो आम जनता है उनको वीवी पैट और चुनाव के लिए जाग रूप करना शुरू कर दिया है इसके चलते यूपी के मुरदबाद में लोगों को वीवी पैट और वोट डालने चुनाव के लिए जाग रूप किया गया है जिसके चलते वीवी पैट मशीनों की जानकारी जो पीतल फर में काम करने वाले कारिगर हैं मजदूर हैं उनको दी गई है इसके बारे में लोगों को शायत कम जानकारी होगी इसके बारे में लोगों को शायत कम जानकारी होगी इसलिए इस सुदेश से ये बताया रहा है सबकों की डियू पैट तक क्या फंक्शन है और वो मशीन भी देख ले और उससे मतलान कैसे करना है उसके क्या पाइदे है ये अच्छी तरह से जान ले असम के लखिंपूर जिले में नावबैसा डिवलोप्मेंट ब्लॉक में बड़े घोटाले का मामला सामने आया है यहां बीडियो और अकाउंटेंट पर ही लाकों के घोटाले का रूप लगा है खबर है कि नावबेसर डिवलोप्मेंट ब्लॉक की वीडियो बंजोती गोगई ने ब्लॉक के ही अकाउंटेंट निर्मल चंद्रपॉल के साथ मिलकर मन्रेगा स्खीम में लाको रुपे का घोटा लगिया है वहीं इस पूरे मामले के सामने आने के बाद पुलिस को इसकी जा नगर कोतवाली स्थित दयाल किर्याना स्टोर में सुबहा लगबक दस बजे 6 शॉष सर्क्ट से आग लगई इस आग लगने से एक इसने विक्राल रूप धरन कर लिया और देखते ही देखते आग पूरी बिल्टिंग में फैल कई और धुएं के गुबार और आग की लपेट नजर आने लगी सूचने पर पहुंची फाइर बिगिट की आदा दर्जन गाड़ियां आग पर काबू पाने की जद्दो जोहत में लगी रही फिलहाल आग पर पूरीत रहे काबू तीन घंटे बीट जाने के बाद पाया गया आग शहर के बीचों बीच इस्तित बाबागंज के वेवसाइक इलाके में लगी थी जहां एक तरफ से तमाम दुकाने मौजूद हैं आसपास की दुकानों को भी आग लगने का खत्रा देखते हुए लोग दुकान और मकान छोड़कर निकल गए आग की लप्टों को देखकर वेपारियो रागीरों की हजारों की संख्या में भीर जमा हो गई जिसके चलते प्रियागराज अहुद्य हाईवे घंटों से जाम रहा है रूट भी डाइवर्ट कर दिया गया था इस आग के चलते लाकों की नुकसान बताय जा रहा है यूपी के जनपतर शाजापूर में उस समय संसनी फैल गई आपको बता देगी थाना निगोही चेत्रों गाउं बसुरी में दबंगों ने चुनावी रंजिश के चलते एक वरद को गोली मार कर गहल कर दिया गोली कांड की यह गटना थाना निगोही चेत्र के गराम बसारी में मंगलवार की शाम करीब साड़े साथ पजे हुई है गाउं के निवासी प्रेमचंद एमम उनके गहल पिता जोगराज ने बताया कि वे अपने घर से दूसरे घर पर सोने के लिए जा रहे थे की रास्ते में ही गराम मियापुर निवासी सियाराम ने उनको रास्ते में ही घर लिया और दबंग सियाराम ने जोगराज को सीने में गोली मार दी और फरार हो गए जहां गम्बी रूपसे गहल जोगराज को उपचाहर के लिए निगोई सीएसी में भरती किया गया है जहां योगराज की हालत गम्बी देखते होए निगोई सीएसी से डॉक्टर ने जिलास पतार शाजापूर के लिए रैफर कर दिया है कि इसमन्द में थान दिगोई परवियो बन्जी की रहा गया है तो विजी कारवाई की है कि भाईया सराफ किये हो अब खारा काई एक बिरोधी के दुगारा बोठाड़ो हो अब हम काना खाई गया इन खाया होई अनी कजी होऊ दूजय में डूजय फाईय यह पर गया है हु उन्द माहत बन्हों खरगा है और इसके लेप साइड पाया अंद्री रखेस लग रहा है लगबग तीन दशक पुराने भाजपा नेता राम सुंदर चौधरी को अग्याद बदमाशों ने गोली मारती तावरतोर तीन फायर के गए गए जिसमें गोली उनकी पीट पर लगी और दो गोलिया उनकी गाड़ी पर लगी है शाम सुंदर चौधरी लगबग तीन दशकों से भाजपा में रहे हैं और तीन साल से वे बहराईच के जिलाद धक्ष भी रह चुके हैं वरतमान समय में वे श्रावस्ती लोकसुबा परभारी भी हैं और पार्टी के काम के सिलसले में वे इकौना जा रहे थे तभी रास्ते में अग्यात मोटर साइकल सवार बदमाशों ने उन पर हमला कर दिया विहात कोटवाली के सपना फ्लोर मील के पास भाजपानेता कुछ तवियत खराब हुई तो उन्होंने गाड़ी रुकवाई और जैसे ही वो गाड़ी से नीचे उतरे कुछी दूरी पर पीछा कर एक मोटर साइकल पर दो लोग हेलमेट लगाए हु सुन्दर चौधरी जी है जो बहराइच के रहने वाले हैं इनका अकसर जो मूवेंट है वो बहराइच से इकौना श्रावस्ति बल्गामपुर तरव रहता है आज भी अपने ये इसी काम से अपने एक साथी उपादेजी के साथ सुगह नौ बज कर दस मिन के खरीव अपने इनकी गाड़ी पे उपर फायर किया है फायरिंग में इनकी गाड़ी का एक जो शीशा है वो तूटा है साथ ही इनकी पीट में भी एक जो बुलिट है वो तच करते हो निकली अध्यक्ष भाजपा कर मैं रहा हूं सन इन्जी सो सतानवे से चैनवे से निनाव जेती है पिर बुलिटिन में फिलाल इतना ही देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए निशनलाइब